देर प्रेंट ये मेरे पास में जो है XP-PAN इंडिया का ग्राफिक्स टेबलेट है और अभी आप देख रहे हैं कि इसको मैं कनेक्ट कर चुका हूँ ये USB केबल और इसके साथ में जो है ये ये कनेक्टर मिला हुआ है three of die coast जिसको आप mobile phone के साथ में connect कर सकते हैं तो जैसे ही मैं अब ही इसके साथ में connect करूंगा तो ये mobile phone के साथ मैं connect कर चुका हूँ तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि इसके जो corners पे LED light के साथ में ये corners भी गलो करने लगे हैं तो ये actually active area है जिसमें आप लिख सकते हैं मोबाइल फॉन को ग्राफिक्स टैबलेट के साथ में कैसे यूज करते हैं तो इसके लिए आपको एक ओनलाइन वाइट बोर्ड की जरुरत होगी एप्लिकेशन की जरुरत होगी तो कोई भी ओनलाइन वाइट बोर्ड आप उसको डाउनलोड कर सकते हैं यहां मैं यह मेटा मोजी नोट लाइट जो वाइट बोर्ड है इसको यूज कर रहा हूँ आप बिना किसी साइन इन किये और यह रूट और यहां क्रियेट नोट लिखा है तो मैं जेस्टिस को प्लस कर देता हूँ और यहां पर पेज की काफी ओप्सन दिये हुए है तो आप अपनी चुआइस का कोई भी जो पेज है उसको यूज कर सकते हैं जो क्रोस है मैथमेटिक्स के लिए यह भी होरिजन्टल पेज चाहिए या वर्टिकल पेज चाहिए तो यह आपकी चुआईस है तो जैसे मैं यहां पर होरिजन्टल लाइन्स को सलेक्ट कर चुका हूँ तो यह यह वीव करने के लिए यह पैन इरेजर और यह आपको अगर कोई आपने यहां पर ड्रा किया है उसको सलेक्ट करना है तो यह उसके लिए टी टेक्स्ट अगर आपको टाइप करना है तो for that purpose तो अभी यहां पर मैं पैन सलेक्ट कर चुका हूँ पैन की जो ठिकने असे वो यह है solid pen है तो यहाँ आप देख चुके हैं और इसका जो color है वो आप यहाँ से change कर सकते हैं तो suppose कि आप मैं red color को choose करता हूँ तो red color choose कर चुका हूँ और इसको right pen setting में अभी आप देख रहे हैं तो यह मैं अभी इसको यहाँ और क्या feature अवलेबल है brightness right तो red color को आपको कितना bright करना है किसी color को तो वो भी आप इसको देख सकते हैं तो यह color और उनकी brightness यहाँ done किया तो अब मेरे पास में red color का pen है तो यह मैं अब graphics tablet जो है इसका कैसी use करते हैं वो आपको दिखा दूँ और मेरे पास में यह केवल graphics pen tablet और केवल mobile phone है केवल इन दो device के थुरू आप online teach कर सकते हैं यह pen हुआ तो आप यहाँ देख सकते हैं कि जैसी pen को मैं tablet की surface पर लेके आता हूँ तो इस तरीके से यह यहाँ दुबारा red color और यह select किया यहाँ और यह जो आपका area है और लेकिन यह यहाँ पर smoothly उसी तरीके से चलेगा तो now you can see कि कितना free hands है मैं यहाँ लिख रहा हूँ और वो कितना smoothly जो है यहाँ आप देख पा रहे होंगे इस चीज को यहाँ तो अब यह next point यहाँ से आप जज कर सकते हैं कि जो आप लिख रहे हैं on the graphics tablet उसमें किसी external बिजली की जरुरत नहीं पड़ती है electricity की और आपके पास में केवल graphics tablet mobile phone है तो इन दोनों को यूज करके आप यहाँ online notes आप बना सकते हैं और इसको आप शेयर कर सकते हैं आप इसके वीडियो क्रियेट कर सकते हैं screen recorder के साथ में और किसी भी subject को जो आप teach करना चाहें जैसे अभी आप समझें कि यह literature कोई course है तो यहाँ पे English, Hindi, whatever जो language है आपकी उसको यूज कर सकते हैं तो in any language जो भी आपका course है उसको teach कर सकते हैं एक point ही हुआ और बिल्कुल frequent way में freehand जो है आप इसको यूज कर सकते हैं तो जितना भी area आपके पास में available है तो यहाँ तक आपने लिखा और now suppose the page has been fill up हो चुका है तो next page के लिए यह जो plus sign इदर लगा है आप इसको click कर सकते हैं तो आपको next page available हो जाएगा and here for an example you want to teach math तो maths को कैसे teach करना है कि suppose किया कोई equation है x square plus y square is equal to 2 और यहाँ पर 3x square plus y square plus z square is equal to 3 तो ऐसे भी अगर आप कुछ लिखते हैं mathematical equation है या फिर कोई integration है minus infinity to plus infinity कोई function fx dx is equal to find out करना है if fx is given right यह right तो यहाँ यह it is not important that equation कि इस पोर में लिखा हुआ है लेकिन point यह है कि आप यह जो screen देख रहे हैं आप इस पर थोड़ा focus यह तो यहाँ एक तो इसकी finishing और एक जो available material है along with this graphics tablet तो यह graphics tablet है यहाँ पर आप इसको आप बिलकुल खुले हाथ से लिख सकते हैं और यहाँ पर ऐसा problem नहीं आएगी कि text यहाँ पर न लिखा जाए तो everything जो है वो screen आप देख सकते हैं कि यहाँ मैं graphics tablet को यहाँ से start करता हूँ इस corner से यह जो corner सो किया है और दूसरे end तक यहाँ तक लेके जाता हूँ तो यह आपको area जो मिलता है यह उसी तरीके से मिलता है यहाँ यह आप plus कर देंगे और फिर अब suppose कि किसी article में आपकी कोई images है या कोई इस तरीके से graphics की आपको जुरूत पड़ती है यह कोई point, velocity, origin यहाँ इसका radial distance और कोई mathematical equation आपको explain करनी है तो आप उसको explain कर सकते हैं और चाहे तो कोई आप एक area select कर सकते हैं कि इस area में जो आपका rough work होगा और इस area में आपका जो है जो fair आपको करना है तो इस तरीके से आप कितने भी page जो है यहाँ पर create कर सकते हैं तो number of pages अब यहाँ यह जो software है यह जो online whiteboard है आपने इसका देखा कि इसकी performance और आप यहाँ से video इसकी screen recorder के थूप video क्रिएट कर सकते हैं तो बहुत ज्यादा difficult नहीं है तो mobile phone और एक graphics टैबलेट आपकी problem solve कर सकता है तो यह था XP India का जो deco 01 version 2 है remember यह version 2 है वी 2 जिसको बोल वर्जन 2 तो यही इसके साथ compatible है यह ध्यान रखिए और XP India का teachers के लिए offer है उनके store से अगर आप purchase करते हैं तो वो आपको 5% discount provide करेंगे अगर आप जो code description में दिया हुआ है उसको यूज करते हैं तो यह था all about to the mobile phone with the graphics tablet and there is no any other external source यह दो device है एक आपका mobile phone अगर आपके पास में है और दूसरा graphics tablet तो graphics tablet को use करके आप online teach कर सकते हैं तो आपके जो भी question है I will try to solve them और जो भी कोई ऐसा doubt लगता है लिंक जो tablet का है वो मैं description में provide कर दूँगा तो आप xp india जो online store है उनका वहां से purchase कर सकते हैं तो यह था जो about to the online white port mobile phone को graphics tablet या pen tablet के साथ में कैसे use करते हैं and I will wait for your questions your doubts और कुछ भी जो आपको लगता है कि zoom के साथ या meet के साथ कैसे use कर सकते हैं या फिर screen recorder के थ्रू वीडियो कैसे ऐसे बहुत सारे question हो सकते हैं आप लोगों के तो without any agitation you can ask the question so thanks for watching this video